नमस्कार दोस्तों मैं सावर कुमार आपका स्भागत करता हूं sensible के इस नए हिंदी डेली मार्केट अनलिस वीडियो में चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट अनलिस से सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट अनलिस के तक आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है तो करेंगे आख एक but को अधकर कि यहां से यहां से ब्रेक आउट दिया और यहां पर एक मार्केट ने support लेकर इस जगे पर मार्केट वेट कर रहा है भी ठीक है तो almost market अभी बीच में है इस swing के हाला कि बहुत बड़ी बात हो जागी आगे की बात हो जागी लेकिन हमारे लिए market अभी जो nifty है वो almost बीच में है ठीक है अभी मैं जो इसका analysis है वो comparative analysis अगर हम bank nifty के साथ करेंगे तो आपको मैं और अच्छे से बता पाऊँगा बैंग nifty जिस condition में अभी खड़ा हुआ है ठीक है बैंग nifty जहां पर है अभी वो से ये समझ में आ रहा है कि bank nifty काफी comfortable state में है ठीक है मतलब इसको आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि यहां से nifty ने अच्छा run किया था फिर एक retracement दिया है ठीक है bank nifty ने उतना अच्छा यहां पर run नहीं किया था इस candle के बाद एक अच्छा run उपर side पर नहीं किया लेकिन जो current condition हमें बता रही है जो हमने zone mark किया था पिछली बार भी मैंने आपको बताया था कि यह अब यह market में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे six month हो गए हैं अगर आप इसों हटा देंगे तो यहां पर पांच महीने हो गए हैं ठीक है अल्मोस्ट आधा साल हो गया है market इसी जो bank nifty है वो इसी zone में trade करता है ठीक है इसी zone में, एक zone में market trade कर रहा है तो और दूसरी बात market sideways है ठीक है, यह तो हम यहां पर समझ गए यहां से market sideways है और maximum activity छे महीने की इसी zone के अंदर हुई है ठीक है, तो यह zone तो बहुत important है market के लिए, अब यहां से अगर market और दूसरा, क्योंकि market sideways है तो हम यहां पर ये एक assumption ले सकते हैं कि ये एक positive signal है bank nifty के लिए तो ठीक है, क्योंकि market sideways है जब-जब market sideways रहा है तो हमें market में एक higher breakouts देखने को मिले है ठीक है, अगले मनत में, उस से अगले मनत में market ने हमें higher breakouts दिये हैं जब-जब market sideways होता हुआ हमें दिखाई दिया है, ठीक है बुद ज़नल थिवरी हमें पता है, तो यहां से bank nifty अच्छी condition में दिखाई दे रहा है, अच्छे levels पर दिखाई दे रहा है nifty भी एक hammer candle बनाई है निफ्टी ने इस तर से support लिया है तो यहां पर भी निफ्टी एक अच्छे condition में दिखाई दे रहा है यहां पर जो month का high है which is around 24,500 यह जब market cross करता हमें दिखाई देगा तो उसके बाद हम यहां पर bullish plan कर सकते हैं निफ्टी में भी ठीक है अभी चलो weekly analysis हम लोग plan करते हैं ठीक है weekly analysis पर देखते हैं market हमें कैसा दिखाई दे रहा है तो weekly analysis में भी मुझे ऐसा लगता है कि यह level काफी important है ठीक है जहां पर market ने एक support लिया था फिर market वापिस lower swing बनाता हुआ आया था तो यहां से अगर market यहां पर जाएगा तो maybe एक inverted hand and shoulder यहां पर दिखाई द तो यहां पर अगर इस तरीके से market move करता है ठीक है तो फिर market में higher targets open हो जाएंगे फिर market कोशिच करेगा फिर से 25,500 तक पहुंचने की ठीक है तो यहां पर इस तरीके का momentum हो सकता है तो पहले मुझे लगता है nifty को यह hurdle पार करना पड़ेगा 24,500 का zone पार करना पड़ेगा उसक है because अगर bank nifty का मैं mark करूँ bank nifty के लिए अगर मैं mark करूँ तो यह important level है which is 52,500 52,500 के उपर market अगर trade करना शुरू कर जाता है तो bank nifty कोशिच करेगा high के आसपास पहुंचने की ठीक है फिर bank nifty try करेगा धिरे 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 इस high के आसपास weekly charts के high को निकालने की bank nifty पूरी-पूरी कोशिच करेगा ठीक है और अब यहां पर बात कर लिए यह तो उमने positive aspect ने बात कर लिए कि बहुस यहां से अगर positive market को move करना होगा तो यह important level है nifty में positive move करना होगा तो 24,500 और bank nifty को अगर positive move करना होगा तो 52,500 आसे 600 के ऊपर ठीक है अब यहां से अगर market को negative move करना होगा तो market कैसे move करेगा तो simple सा है हमारे लिए बहुत बड़ी indication हो जाएगी अगर market 24,000 के नीचे closing देना शुरू कर देगा ठीक है 24,000 के नीचे फिर से assumption डालेंगे यह एक नया low बनाने के लिए move करेगा हम इसके लिए फिर trade करेंगे ठीक है और अगर daily charts पर आप जाएंगे तो आपको और clear indication यहाँ पर दिखाई देंगे कि वह अगर यह zone यह जो green candle है ठीक है अगर आप 24,000 बहुत pass में हमें लग रहा है तो 23,800 यह जो swing है यह भ कर रहा है तो यह इस तरीके से ऊपर निकल जाएगा और मैं बहुत खुश हूँ कि इसने एक selling pressure यहाँ पर इस दिन दिखाई दिया कारण उसका यह है कि यहाँ से जो buying momentum आया है मैं बहुत rarely comfortable होता हूँ कि यार इस buying momentum के बाद market में फिर से buying करने के लिए लेकिन अगर एक बास sellers try कर लेंगे और जो कि strong selling आई है ठीक है जिस तरीके की selling हम चाहते है market में फिर से selling market में जो आई है यह एक अच्छा indication है अब यह अगर इस seller को इस selling pressure को buyers लेके उपर चले जाते हैं तो then it's a good chance यहाँ पर हम लोग accumulation शुरू कर सकते हैं ठीक है तो basically nifty के लिए मुझे लगता है क यह 23,800 के अगर नीचे चला जाएगा जो कि almost आप कह सकते हैं कि वह से के sort of breakout level है जहां से इसने support भी लिया है ठीक है तो 23,800 के नीचे अगर move करेगा तो यह negative zone में चला जाएगा ठीक है और इसके ऊपर या 24,400 के ऊपर 500 के ऊपर अगर मार्केट जाता है तो यह positive zone रहेगा market के यह थोड़ा सा sideways the volatile zone रहेगा nifty के लिए ठीक है bank nifty में simple चार्ट पर चलेंगे हम लोग यहां से हमें यह समझ में आ जाएगा कि बहुत अगर यह 51,800, 51,500 के नीचे जाता है तो यह negative zone में चला जाएगा ठीक है क्योंकि जहां nifty जहां पर nifty अपने इस gap को fill कर चुका है bank nifty न यह gap market में maybe pending है तो अगर market higher side में move कर जाता है तो एक exhaustive gap बनता हो दिखाई देगा यह अब मैं आपको एक reference के लिए मैं आपको एक chart पर लेके चलता हूँ टाइटन का chart है टाइटन में बहुत समय पहले एक ऐसा pattern सा बना था मुझे वो मिलेगा नहीं मिलेगा वो एक सवाल हो जाएगा देखिए यह बहुत time पहले बना था यह यह देखिए ठीक है यह ऐसा ही आपको दिखाई दे रहा है कि market में strong यहाँ पर buying आई ठीक है strong buying आई उ कुछ दिन trade किया इसने फिर breakout देके higher side पर यह move कर गया ठीक है और bank nifty अगर आप देखेंगे nifty को अभी रखते हैं side में तो bank nifty अगर आप देखेंगे तो bank nifty अगर आप देखेंगे तो bank nifty almost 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 वैसे ही दिखाई दे रहा है कि एक bullish move यहाँ पर आया और उसके बाद market sideways चला ग किया इसने अगर आप gap देखेंगे अब पता है इसने नहीं किया अभी तक यह देखें फिल नहीं किया इसने gap अभी नहीं करा है ठीक है तो फिर यह जो gap है I don't know exhaustive gap ऐसे कुछ इनको बोलते हैं और terms होती है मुझे नहीं पता इत्मा तो ठीक है और तो यह जो gap है कुछ gaps होत nifty हो मुझे लगता है बनता हूँ दिखाई दे सकता है में भी बहुत लेटर फ्यूचर में यह फिल करें वह गया लेकिन अभी कुछ ऐसा ही पैटर्न आपको bank nifty में भी दिखाई देगा ठीक है bank nifty में भी आपको दिखाई दे रहा है और मुस्त यहां से market उपर जाने कोश दिन आपको इस ट्रॉंग ग्रीन कैंडल सरी की बनाकर दे दे तो यह फिर मुझे लगता है मार्केट यह गैप फोड़के ऊपर भाग जाएगा ठीक है ऐसा ही आपको फिर से होतावा दिखाई देगा तो अगर open interest की बात करें यहां पर निफ्टी के लिए तो निफ्टी के develop नहीं हुआ है अगर FIIs की बात करी जाए और प्रो की बात करी जाए तो FIIs अभी तो मुझे लगता पोजीशन से बिल्ड करना शुरू करेंगे क्यों मन्त का पहला ही टाइम है तो अपनी तो बुक कर लिए मुझे ऐसा लग रहा है जो बुलिश पोजीशन थी इनकी यह में बुक कर लिए और नेगेटिव पोजीशन अभी भी है मतब कुछ जो हैं के अभी खड़े हो हैं विच ठीक है तो इतना कोई करने का यह मतलब भी नहीं है आगे आने वाले आपको टाइम बताएंगे यह कैसा है अगर प्रो कि यह दिखा जाए पोजीशन तो आप्शन च्छाए और यह यह नाईगेटिव है तो फोड़ा अप्रो ईड़ा नंगे ओ नोगों कि फीजर में जो फ्हुचर में एक हैनोपि अविवस्फू रपना चाहिए मंडे ट्यूजडे में यह पोजेशन और रक्षे से clear होती हमें दिखाई देंगी तो अब भी जो structure मुझे दिखाई दे रहा है उसके हिसाब से तो हमारे पास market ने swings दे दी है हमें यह बहुत swing दे दिया है एक यह swing दे दिया है यह बहुत इसके ऊपर मैं bullish हूँ इसके नीचे में negative आप मान सकते हो अगर निफ्टी की बात करूँ यहाँ पर तो निफ्टी में भी यह swing एक important swing दिखाई दे रहा है तो इसके ऊपर मैं positive मान सकता हूँ इसके नीचे मैं negative मान सकता हूँ मार्केट को तो केवल मुझे swings को देखना है और उसके बाद उसके according हम यहाँ पर ट्रेड प्लान कर सकते हैं तो दूस्तों यह था मेरा निफ्टी और वांग निफ्टी का अनलसिस आई हो कि आपको पसंद आया होगा पसंद आतो इस वीडियो को लाइक जरू कर दीजे सेंस फ्रेडी की आपड़ी का अनलसिक बंतों यह एँ ट्रेडिर खून्स